दिगज एक्ट्रेस फरीदा जलाल ने हाली में अमिताब और जया बच्चन के रिलेशन्शिप के दिनों का जिक्र किया एक्ट्रेस ने बताया कि वह जया और अमिताब को सालों पहले से जानती है एक्ट्रेस ने दोनों के साथ काम के एक्सपीरियंस को लेकर भी बात की फरिदा ने बताया कि एक दोर था जब वो अमिताब और जया के साथ कौफी आउटिंग और लॉंग ड्राइब पर जया करती थी एक इंटर्विय में फरिदा ने कहा कि अमीजी के साथ मेरा बहुत पुराना रिष्टा है और जया के साथ उससे भी पुराना हमारे मन में आज भी एक दूसरे के लिए बहुत प्यार और सम्मान हैं बले ही अब हम इतनी बार नहीं मिलते हैं लेकिन इससे हमारे एक दूसरे के प्रती प्यार पर कोई असर नहीं पड़ा है अमिताब और जया के साथ बिताये पुराने पलो का जिक्र करते हुए फरीदा ने आगे कहा उस समय हमारा एक बड़ा ग्रूप हुआ करता था हम हमेशा मिलते रहते थे मुझे याद है जब अमिताब और जया शादी से पहले एक दूसरे को डेट कर रहे थे तब वो दोनों रात में पाली हिल्स के पास मेरे घर पर मुझे लेने आते थे इसके बाद हम ताज में कॉफी पीने के लिए लॉंग ड्राइब पर जया करते थे बता दे कि फरीदा, अमिताब और जया ने 2001 की फिल्म कभी खुशी कभी गम में एक साथ काम किया था करंट जोहर के डारेक्शन में बनी इस फिल्म में काजोल, शारुक खान, रानी मुखर जी, रितिक रोशन और करीना कपूर लीड रोल्स में थे बागी की तबाव का अबरों के बने रही है, राजणवान नभी के साथ, ताने बाद